नमस्कार, स्वागत है आपका samacharexpress में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। यह ऐसी खबर है जो आपके लिए जरूरी है, क्योंकि कुछ खबरें जहां हमें प्रेरित करती हैं, वहीं कुछ खबरें हमें सोचने पर भी मजबूर करती हैं। हम आपको एक ऐसी खबर बताने जा रहे हैं जिसे सुनकर शायद आपकी भी रूह कांप जाएगी और आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। सोचिए, क्या एक महिला की मानसिक स्थिति इस कदर खराब हो सकती है कि वह अपने साथ दो और जिंदगियों को खत्म करने को तैयार हो जाए? आखिर ऐसी क्या वजह थी कि वह अपने साथ साथ दो मासूमों की जिंदगी को भी दांव पर लगाने से जरा भी गुरेज नहीं करती? आइए हम आपको बताते हैं क्या है पूरा मामला। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में 30 साल की एक महिला ने दो बच्चों के साथ फांसी लगाने की कोशिश की। उसे ऐसा करते हुए जब पड़ोसियों ने खिड़की से देखा तो इसकी सूचना पुलिस को दी। मौके पर पहुंचकर पुलिस ने पहले महिला को समझाने का प्रयास किया, लेकिन जब उसने किसी की बात नहीं सुनी तो पुलिस ने घर का दरवाजा तोड़कर सभी को बचाया। तब जाकर महिला खुद के और अपने बच्चों के गले में साड़ी का फंदा डाल चुकी थी। मंगलवार को हुई इस घटना का किसी ने वीडियो बना लिया। झोला मंदिर पुलिस के मुताबिक डायल 100 पर उन्हें सूचना मिली थी कि इलाके में एक महिला फांसी लगाने जा रही है। इसके बाद थाने से एक टीम को तुरंत भेजा गया। मौके पर पहुंची पुलिस ने खिड़की से कमरे के अंदर देखा, तब महिला साड़ी से फंदा बना रही थी। उन्होंने महिला को समझाने की कोशिश की, लेकिन वह नहीं मानी। इस पर पुलिस टीम ने लोगों की मदद से दरवाजा तोड़ना शुरू किया। यह देख महिला जल्दी से जल्दी फंदा बनाकर अपने और बच्चों के गले में डालने लगी। इसके बाद पुलिस ने दरवाजा तोड़ दिया। दरवाजा खुलते ही महिला का पति उसे बचाने की बजाय उल्टा उसके साथ मारपीट करने लगा। लोगों ने अंदर जाकर महिला को संभाला। पुलिस ने महिला की काउंसलिंग की। महिला ने बताया कि उसने लव मैरिज की थी, अब पति से अनबन चल रही है, इसीलिए वह यह कदम उठाने जा रही थी। उसे लगा कि उसके बाद बच्चों का क्या होगा, इसीलिए वह बच्चों को भी फांसी लगा रही थी। महिला ने अपने पति पर आरोप लगाते हुए कहा कि वह कई दिनों से परेशान थी। उसका पति हर रोज शराब पीकर घर आता था और मारपीट करता था। महिला ने कई बार उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन वह नहीं माना। इससे परेशान होकर उसने ऐसा कदम उठाया। पुलिस के समझाने के बाद महिला ने कहा कि वह इस तरह का कदम दोबारा नहीं उठाएगी। महिला अब ठीक है। उसने माना कि वह गलती कर रही थी, लेकिन अब ऐसा नहीं करेगी।
महिला ने पति से परेशान होकर अपनी जीवन लीला समाप्त करने की कोशिश की और साथ ही अपने दोनों बच्चों की भी, क्योंकि उसे यह था कि बाद में उसके बच्चों का क्या होगा। अब सोचिए कि अगर दरवाजा समय पर नहीं टूटता या फिर अगर कोई खिड़की से नहीं देखता तो आज तीन जिंदगियां खत्म हो जाती। महिला के घर के बाहर लोग दरवाजा खुलवाने के लिए चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे, मगर महिला ने किसी की नहीं सुनी। उसने ठान लिया था कि वह खुद की और बच्चों की भी जिंदगी खत्म करके रहेगी। लेकिन कहते हैं ना कि मारने वाले से बड़ा बचाने वाला होता है। अगर इस महिला की जिद पूरी हो जाती तो ये दो मासूम बच्चे भी आज नहीं बचते। यह खबर दिखाने का हमारा मकसद सिर्फ इतना है कि आगे इस तरह की तस्वीर हमें देखने को ना मिले। जब यह तस्वीर आई तो इसने यह सोचने पर मजबूर कर दिया कि क्या कोई ऐसा कदम भी उठा सकता है, कैसे कोई अपने साथ-साथ मासूम बच्चों की जिंदगी को भी खत्म करने का यह कदम उठा सकता है। क्या महिला को उस समय जरा भी तरस नहीं आया जब मासूम हाथ जोड़कर कह रहे थे कि हमें छोड़ दो। अगर कोई महिला परेशान है तो क्या वह इस तरह के कदम उठाने से सभी परेशानियों का हल निकलता है? आज के दौर में महिलाओं के लिए कई कानून बने हैं जिनका सहारा लेकर महिला खुद को सुरक्षित कर सकती है। आज की महिला सशक्त है। महिला को ऐसे कदम उठाने चाहिए जिससे वह समाज के लिए प्रेरणा बने, ना कि ऐसे कदम उठाने चाहिए कि हमारा आसपास का समाज इससे प्रेरित होकर ऐसे गलत कदम उठाए। इस खबर को दिखाने का हमारा सिर्फ एक ही मकसद है कि अपने आप को कमजोर नहीं सशक्त साबित करे। हर चीज का समाधान है, मगर जिंदगी से हार मानना किसी परेशानी का हल नहीं है। आखिर उन दो मासूमों की क्या गलती थी जो उन्हें भी समाप्त करने की कोशिश की गई? हमें अपने बच्चों को ऐसी सीख देनी चाहिए कि वह परेशानियों से डरे नहीं, बल्कि उनका डटकर सामना करें। इस तरह का कोई कदम ना उठाएं। आपका एक कदम आपके परिवार को तहस नहस कर सकता है। आप अपनी जिंदगी से तो हाथ धो बैठेंगे ही और पीछे छोड़ जाएंगे रोते भी लगते परिवार को।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।